देंगे सर, इसलिए आए यहाँ। देंगे सर, इसलिए आए यहाँ।
आपसे ज्यादा न छठा बार सांसद हूँ, आप हमको सिखाइएगा और आप कृपा पर जीते हैं, मैं अकेला लड़ता हूँ।
नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय मंडल, जय जोहार।
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। संसद में shapth ग्रहण के दौरान जय हिंदू राष्ट्र, जय श्री राम, जय फिलिस्तीन के पागलपन के बीच में बंद गले का नीला कोट पहने हुए, हाथ में संविधान लिए हुए, रौबदार मूछों वाले एक बहुजन योद्धा के नमो बुद्धाय, जय भीम, जय मंडल, जय विज्ञान, जय संविधान, जय जोहार ने अलग ही गर्मी पैदा कर दी।
मैं चंद्रशेखर, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय मंडल, जय जोहार, जय जवान, जय किसान। भारतीय संविधान जिंदाबाद, भारतीय लोकतंत्र जिंदाबाद।
चंद्रशेखर आजाद के नारों में सबसे प्रमुख बात रही जो उनको भीड़ से अलग करते हैं, नमो बुद्धाय और जय मंडल। जय भीम तो तमाम उन लोगों ने भी किया जो ईश्वर को साक्षी मान करके shapth ले रहे थे। नकली अंबेडकरवादी होने में और दिखावटी होने में यही फर्क है। बहरहाल नमो बुद्धाय और जय मंडल शायद संसद में किसी ने नहीं कहा होगा, लेकिन चंद्रशेखर आजाद ने shapth ग्रहण के बाद लिए हुए नारों में जहां स्पष्ट कर दिया कि मेरी वैचारिकी लाइन संसद के अंदर क्या रहेगी, वहीं दूसरी तरफ सत्ता पक्ष के सांसदों को यह भी बता दिया कि मेरे तेवर नहीं बदले हैं, अब मैं संसद सदस्य हो गया हूं, इसलिए संवैधानिक तौर पर जिस तरीके से आपका विरोध करना चाहिए पुरजोर तरीके से विरोध करूंगा। अब सुनिए चंद्रशेखर आजाद के वो तेवर जो बहुजन समाज को आत्मसम्मान और स्वाभिमान से जीना सिखाते हैं और फक्र से उनका सिर ऊपर कर देते हैं। दरअसल shapth ग्रहण समाप्त हुआ, प्रोटेम स्पीकर से हाथ मिलाने पहुंचे चंद्रशेखर आजाद। उसी समय सत्ता पक्ष के किसी सांसद ने कहा, पूरा भाषण दोगे क्या? तो चंद्रशेखर आजाद बोले, देंगे सर, इसलिए तो आए हैं यहां।
देंगे सर, इसलिए आए यहाँ। देंगे सर, इसलिए आए यहाँ।
इतना ही नहीं, जब शपथ ग्रहण के बाद वापस लौट रहे थे तो सीढ़ियों पर कह रहे थे, कहने आए हैं और सुनना पड़ेगा सबको। यह है चंद्रशेखर आजाद के वो तेवर और वैचारिकी जो उन्हें अन्य भीड़ से अलग करती है। अब उनके ही एक मित्र papuu यादव, जो बिहार की पूर्णिया सीट से निर्दलीय सांसद बने हैं, वो अपनी टी शर्ट में लिख कर लाए थे री नीट, मतलब नीट की परीक्षा दोबारा करो। इनके शपथ ग्रहण के बाद BJP के किसी सांसद ने फिर से उंगली की तो उनको सबक सिखाते हुए बोले, छठवीं बार सांसद हूं, आप हमको सिखाइएगा। और इसके बाद जो बात कही है वो जनता के कॉन्फिडेंस के दम पर ही आती है। बोले, आप कृपा पर जीते हैं, मैं अकेला लड़ता हूं।
बहुत बहुत शुभकामनाएं।
भैया मैं जानता हूँ, आपसे ज्यादा न छठा बार सांसद हूँ, आप हमको सिखाइएगा और आप कृपा पर जीते हैं, मैं अकेला लड़ता हूँ।
बहुत बहुत।
For the time I am the Indian, for the time independent MP, for the time you not tell me.
papuu यादव ने BJP के सांसद से ये बात गलत नहीं कही थी। BJP तो छोड़िए, किसी भी पार्टी के सांसद से ये बात गलत नहीं कही, क्योंकि वो सभी अपनी अपनी पार्टियों के विचारधारा के गुलाम हैं। जितना कहा जाएगा उतना ही किया जाएगा। लेकिन papuu यादव जैसे सांसदों को पता है मैं यहां जनता के दम पर चुन करके आया हूं, इसलिए सीधे चुनौती देते हुए कह रहे हैं, मैं फोर टाइम इंडिपेंडेंट यानी कि चार बार निर्दलीय सांसद रहा हूं, आप मुझे सिखाने की कोशिश कतई मत करिए। इन दोनों की शपथ के अलावा एक और सेल्फ मेड व्यक्ति राजकुमार रोत, जो राजस्थान की बांसवाड़ा सीट से सांसद चुने गए हैं भारत आदिवासी पार्टी से, उन्होंने भी संविधान, प्रकृति और पूर्वज को साक्षी मान करके संविधान के प्रति सत्यनिष्ठा की शपथ ली और समापन जय भीम, जय जोहार, जय आदिवासी के साथ किया।
मैं राजकुमार रोत, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूं, मैं संविधान, प्रकृति, पूर्वज एवं सत्यनिष्ठा की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा एवं निष्ठा रखूंगा। जय जोहार, जय भील प्रदेश, जय भीम, जय संविधान, जय आदिवासी।
हालांकि सांसदों के शपथ ग्रहण में बताने और कहने को बहुत कुछ है, लेकिन नेशनल जनमत सिर्फ इतना कहना चाहता था कि अपनी दम पर जीते हुए सांसदों के तेवर, कॉन्फिडेंस और वैचारिकी एक तरफ है और किसी भी पार्टी के बधुआ मजदूरों की जबरन वैचारिकी दूसरी तरफ। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।